दोस्तों क्या आप भी हरा पोधा घर में रखने के सोकीन हैं अपने ड्राइंग रूम में बैड रूम में या लिविंग रूम में रखना चाहते हैं और लगाते हैं चोईस करना पता नहीं होता तो इस तरह का पोधा लगाते हैं देखें कितना हरा भरा खुब सूरत सा पोध लेकिन रेजल्ट क्या होता है? ये फ्लोरिश होने की बजाए हो जाता है आपका अईसा ये देखिए, ऐसा हो जाता है, पत्त्ते पिले पड़ जाते हैं, इसकी जो एक एक बरांच करके सारी मरथी चली जाती हैं, ये देखिए, ये डेड हो रही है। तो आखिर ऐसा क्यों होता है आप करने पाते हैं मन तूड जाता है आपका क्या पौधे लगाये थे हमने इतना पानी डाला था लेकिन फिर भी पौधा नहीं चलता है पौधा इस पौधे में खासियत यह होती है इसको थोड़ी सी धूप भी चाहिए पानी कम चाहिए खाद जो कि आप लोग करने पाते हैं और धूप का मतलब लोग समझते हैं कि हमने घर में पौधा रखा है चार दिन के लिए फूल सनलाइट में छोड़ दिया तो जब कोई चीज छाय में रहेगी और एकदम उसको सनलाइट में छोड़ देंगे आप हार सनलाइट में तो वो भूल जाएए अब लगाएए इस पौधे को यह देखिए इस तरह का पौधा है आप सोचते हैंगे इसमें क्या फरक है फरक देखिए साफ है इसका जो डंडी कुछ हो रहा है और इसकी देखिए यह बांस देखा होगा अपने बैंबू यह देखिए बैंबू की पौरी की तरह इसकी पौरी निकल रही है देखिए और चोटे से आठ इंची के गंबले में लगा हुआ है और पौधे की संख्या बताएं तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा ग्यारा पौधे इसमें से निकल चुके हैं तो इस पौधे की खासियत क्या है आप स living room में या bedroom में इसको रख सकते हैं ऐसा ही हरा भरा रहेगा बस याद रखिए कि पानी ज्यादा नहीं डाला है तो दोस्तो इसको लगाने का तरीका भी मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या तरीका होगा उससे पहले मैं पौधा दिखा दूँ इसके इस तरह के पौधे हमा मेरे पास पोधा है और इन पोधों में से चोटे-चोटे पोधों में से देखें इसके सप्राउट्स यह निकल रहे हैं इसका देखिए आपका यह निकल रहा है इसमें से यह निकल रहा है तो यह साल के अंदर ही कई multiply हो जाता है निकलता रहता है इसके अंदर से और इस तरह की हर्याली आपके घर में ये पौधा हमारे तीन साल से ओफिस में है हम इसको धूप अगारे नहीं दिखाते हैं बस कभी कभार धो देते हैं इसके पत्मों पे धूल मिट्टी आ जाती है तो आईए इसको लगाने का पूरा तरीका आपको समझाएं ताके आपके घर में बिना किसी हैजिटेशन के ये पौधा हरा भरा रहे ओक्सीजन और हर्याली दोनों प्रुवाइड करता रहे तो दोस्तों इसके लिए हमने लिया है मिट्टी का गमला लेकिन मिट्टी की बजाए चीनी मिट्टी का या प्लास्टी का गमला भी ले सकते हैं क्योंकि गमला जो है अंदर रहना है तो ये मिट्टी का पूरी तरह से क्लेप पका हुआ गमला लेखिए साउंड और इसमें 10 इंची का होल है उसके पर हम एक टिपरी ये रखेंगे अब मिट्टी में क्या क्या मिलाना है मिट्टी जैसे के इसको वेल ड्रेन मिट्टी चाहिए मिट्टी का मतलब पानी रुकना नहीं चाहिए पानी कम चाहिए जो पौधा अंदर होता तो इसमें धूप लगती नहीं aeration ज्यादा नहीं होती तो पानी मोशर यानि के सूकता नहीं है मोशर नहीं सूकता तो ज्यादा पानी की अवश्चता नहीं पाथ तो यह हमने गमला ले लिया है, अब इसके अंदर यह देखे, मिट्टी में हमने क्या मिलाया है, दिख रहा है आपको, इसको पोरस बनाने के लिए हमने मिलाया, राइ सस्क। यानि के चावल का चिलका, लीप कंपोस, भर्मी कंपोस, या गोबरखाद, और फिर मिलाया हमने इसमें यह calcium powder, calcium powder, calcium phosphorus zinc जो है वो देता है, तो इस तरह से हमने मिला करके मिटी त्यार कर ली, आपको मिटी थोड़ी सी अजीब लग रही होगी, कारण यह है बारिश होनी के वज़े से यह गिला हो गया है, तो हम इसको इसमें भर लेंगे, गमले में ऐसे यह गमले में हमने ऐसे भर लेना है, और फिर पौधे को इसमें लगा देना है, बैलरेन स्वाइल क्या होता है, यह भी मैं आपको दिखा दूँगा भी, ठिक्षिस करण से काम करता है, इतना करने के बाद हम एक पौधा उठाएंगे, और इसको इसमें रखके देखेंगे, तो बिल्कुल ठीक पोजीशन पर है, अब यह थैली हमें काटनी होगी, तो कैंची उठाएंगे और इस थैली को ऐसे काट देखेंगे, यह काट दिया, यह रखा और इस तरह से हमें इसको मिट्टी से ढगना है, थोड़ा सा ऐसा लग रहा है नीचे, क्योंकि यह जो सप्राउट निकल रहे हैं दो, डाउन हो जाएगा, तो हम थोड़ी से मिट्टी और डाल करके इसको पोदे को उपर ऐसे उठाएंगे, यह देखेंगे, अब इस मिट्टी को हमने चारों साइड से ऐसे डालना है, अब हमने इसका रूट बॉल डिस्टरब नहीं किया है, त इसको एब्जॉब करेगा और पटा-फट पौधा ग्रो करेगा, अब इसको हम मिट्टी से ऐसे डर्ट देंगे, यह देखिए, और मिट्टी प्रॉपर देनी है, यह नहीं है कि हमने तिन चार इंची जगा गमले में छोड़ दी, गमले में एक से डेड़ इंची जगा ही पानी जिसमें पानी कम से कम आपका आए, कई बार और ऐसा होता है कि लोग बहुत जगए छोड़ देते हैं, जिससे क्या है, ज्यádदा पानी डलने से पोधा खराब होता है, तो पानी ही आपको ज़्यादा नहीं देना है, क्योंकि अंदर रहने वाले पोधों में अकसर ऐस करना पर तो अब हम इसमें कितना पानी डालें गे एक लिटर पानी है यह पूरा एक लिटर पानी हम डालेंगे और आप देखेंगे किय से वेल्ड रेन जो है काम करता है आप ये रहा पानी हमने डाला और आप घड़ी स्टार्ट कर लें एक मिनट से पहले ये पानी सारा का सारा गमले के अंदर मर्ज हो जाएगा ये देखिए ये जादोई मिट्टी हो गए एक तरह की हमने पानी डाला और पानी ये गया और ये गया कुछ ही सेकिंड्स के अंदर पानी चला गया इसके अंदर तो ऐसी मिट्टी रहेगी त दूप मेले तब भी चलने वाला पौधा है इसका नाम आप ध्यान से सुन लें इसका नाम है बैम्बू पाम बैम्बू पाम जो है आप 10 इंची 8 इंची गमले में 12 इंची गमले में लगा सकते हैं और इस तरह के सप्राउट जो है निकल करके एक साल के अंदर आपका पौधा कुछ इस तरह का त्यार हो जाता है यह पौधा देख रहे हैं दोस्तो आठ इंची के गमले में लगा हुआ है और कितने सारे स्प्राउटिड हैं अब इसकी एक खासे तोर बताता हूँ अभी जो है अक्टूबर नॉम्बर के महिने में इसके अंदर फ्लावरिंग आती है कि इससी इसंदर कि पया कई सब्ड़ के आधिते अर्ड हैं और कि शलिएख खूर करें तो इसको टाइम टू टाइब निकालते रहे जैसे डेखें यह तरह से दुए से बढ़िए की पूरियां होती है इस तरह से बंती चली जाएंगे तो इसको कहते हैं दोस्तों बैंबू पाम बैंबू पाम अब इसमें जिस तरह की हर्याली है इसको हम इंडोर प्लांट फूड यानि के इंडोर प्लांट फूड क्या है जैसे के मनी प्लांट है प्रोटोन है बैंबू प लिक्विड फर्टिलाइजर भी तीन मेने में एक बार देते रहेंगे तो इसी तरह का पौधा आपका हरा भरा आपके घर में रहेगा कभी इस तरह से मुर्जाने वाला जैसे कि आपने देखा है ऐसी कोई कंडिशन नहीं है तो दोस्तों आज हमने इस पौधे को लगा दिया अब इसमें हम पानी जो है एकसस नहीं डालेंगे आज हमने एक लिटर पानी डाल दिया आगे कब पानी डालना है यह ध्यान से सुनिये अब जो पानी डलेगा 5-6 दिन या 7 दिन बाद इसमें पानी डलेगा उससे पहले पानी की अवश्रक्ता नहीं रहेगी पौदा छोट में आप हर्याली की कमी नहीं रहेगी बेंबू पाम लगाईए हमारे पास एविलेबल है दोस्तों ये आप वाट्सअप नमबर 999-699-28517 पे लिखिए बेंबू पाम बेंबू पाम पैक करके आपके घर तक पहुच जाता है पाइक कूरियर ब्लू डाट की सर्विस होती है फास्टेस सर्विस धन्यवाद दोस्तों